हेलो इंजीनियर्स, मैं इंजीनियर विशाल यादव स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Civil Pitamah civil engineering training institute. दोस्तों आज हम लोग यहां पे बात करेंगे calculation for staircase concrete. Staircase में जब हम बनवाते हैं तो उस Staircase में हमें कितने कंक्रीट की आवश्यकता पड़ेगी उसके बारे में हम आज यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आइए हम करते हैं कैलकुलेशन। तो जैसा कि आपके सामने कुछ गिवन डेटा है, गिवन डेटा जैसा कि आप ये Staircase है, आपको इसका यहाँ पे कंक्रीटिंग करानी है, यानी कि इसकी कास्टिंग करानी है, तो हम आपको कितने वहाँ पे कंक्रीट की ज़रूरत पड़ेगी उसका हम कैलकुलेशन करते हैं। तो दोस्तों देखते हैं यहाँ पे गिवन डेटा में, जैसा कि waist and landing slab thickness, जो आपका ये वेस्ट स्लैब हो गया, जो ये आपको इसको वेस्ट स्लैब कहते हैं और इसको लैंडिंग कहते हैं, इसका जो थिकनेस है आपका वहाँ पे 6 इंच है, यानी कि हाफ फीट। तो दोस्तों ये आपका देख रहे हैं यहाँ पे ये वेस्ट स्लैब और ये लैंडिंग इसकी जितनी है यहाँ पे 6 इंच की है। तो दोस्तों और इसमें क्या है, ट्रेड जो जिस पे हम पैर रखते हैं, तो दोस्तों वो आपकी वहाँ पे उसकी थिकनेस जो है 1 फीट है। जैसा कि आप देख रहे हैं जिस पे हम पैर रख के चढ़ते हैं ऊपर जाते हैं, उसकी जो थिकनेस है यहाँ पे दोस्तों आपका 1 फीट है, यानी 12 इंच है। और दोस्तों यहाँ पे जो राइजर की यहाँ पे हाइट है, जो राइजर हो गया अब जिस पे हम चढ़ते हैं जिसकी ये हाइट है दोस्तों ये आपका 6 इंच है। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ विड्थ ऑफ स्टेयर, यानी कि जो इसकी विड्थ है ये स्टेयर की, ये आपकी यहाँ पे 4.5 फीट दी गई है। तो दोस्तों इस तरीके से आप देखते हैं इसमें ग्रेड ऑफ कंक्रीट जो यूज किया गया है एम ट्वेंटी का यूज किया गया है, यानी एम ट्वेंटी का मिक्स तो आप जानते ही हैं क्या होता है दोस्तों, one is to one point five is to three, यानी 1 आपका यहाँ पे ये सीमेंट हो जाएगा, ये सैंड हो जाएगा और ये दोस्तों यहाँ पे आपका Aggregate होता है। जैसा कि आप जानते हैं, इसके बारे में हमने पहले भी बताया है, अगर नहीं जानते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में हम वहाँ पे लिंक दे देंगे, वहाँ पे जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ हम ये कहना चाहेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको पहले मिल जाए। तो दोस्तों आगे हम इसमें देखते हैं, कैलकुलेशन करते हैं। जैसा कि वॉल्यूम निकालते हैं, वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब, ये वेस्ट स्लैब है, इसका वॉल्यूम निकालते हैं कि ये वॉल्यूम इसका हमारा कितना होगा इस वेस्ट स्लैब का। तो दोस्तों इस वेस्ट स्लैब को वॉल्यूम निकालने से पहले हमें इसकी लेंथ निकालनी पड़ेगी। तो दोस्तों वे लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब निकालते हैं। जैसा कि आप हमेशा से जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं और क्लास 8 6 से ही आप पढ़ते आए हैं। तो उसमें दोस्तों क्या क्या जानते हैं, जैसा कि आपका ये अगर हम इसको एक ट्रायंगल मान लेते हैं तो दोस्तों ये कहते हैं इसका जो हाइपोटेन्यूज का जो सम होता है दोस्तों आपका आपका परपेंडिकुलर प्लस आपका जो बेस होता है उसके बराबर होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो बेस है वो आपका दिया हुआ है 20 फीट है और दोस्तों इसका जो हाइट है वो आपका 10 फीट दे दिया गया है। तो इसके अगर आपको दो वैल्यूज़ दे दिए गए हैं तो तीसरी वैल्यू आप निकाल लेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से सेम करके हमने यहाँ पे निकाला हुआ है। तो हमारी जो वैल्यू आई है आपकी 22.36 फीट, यानी 22.36 फीट हमारी यहाँ पे दोस्तों ये वैल्यू आपकी लेंथ आएगी दोस्तों, ये आपका वेस्ट स्लैब की ये आपकी लेंथ आ गई। तो दोस्तों अब हम यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब। अब हमें लेंथ पता चल गई दोस्तों, उसका, उसकी विड्थ हमें पता ही है और थिकनेस भी हमें पता है। तो दोस्तों इसके सहारे से हम निकालेंगे कि हमारा कितना वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब रहेगा काफ़ी ईजिली। तो दोस्तों जैसा कि इसमें आप देखते हैं आपका लेंथ जो है, लेंथ आपका यहाँ पे दोस्तों आपका आ गया है। लेंथ आपकी कितनी आई है दोस्तों 22.36, ये हमने निकाला हुआ है लेंथ आपका। विड्थ आपकी जो थी दोस्तों, ये जैसा कि इसकी जो चौड़ाई है आपका पूरे स्टेयर की, वो आपका 4.5 फीट है। और दोस्तों जो आपका हाइट यानी थिकनेस है, थिकनेस ले लेते हैं आपका यहाँ पे हाफ फीट, यानी दोस्तों जैसा कि आपकी 6 फीट इंच ये है, 6 इंच इक्वल टू आपका दोस्तों आपको पता ही होगा 6 इंच इक्वल टू आपका हाफ फीट होता है, क्योंकि आपका 12 इंच का दोस्तों वहाँ पे होता है 1 फीट। तो दोस्तों अगर हम 6 इंच है तो उसका इक्वल टू हम वहाँ पे हाफ फीट लिख सकते हैं। तो दोस्तों हाफ फीट को हम 0.5 लिख दिए हैं। तो इस तरीके से जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो दोस्तों हमारी वैल्यू निकल के आ जाएगी 50.31 फीट। टोटल वैल्यू हमारी निकल के आई दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब आपकी निकल के आएगी 50.31 फीट। दोस्तों ये आपका टोटल आपका निकल के आ गया है वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब। तो दोस्तों इसी तरीके से हम निकालेंगे अब यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ लैंडिंग। जो लैंडिंग है ये हमारी, जिसपे हम यहाँ पे मिड लैंडिंग बोलते हैं कि स्टेयर केस को दो पार्ट में आप डॉग लेग जब बनाते हैं तो वहाँ पे मिड लैंडिंग आता है। तो वॉल्यूम ऑफ मिड लैंडिंग निकालते हैं जैसा कि, या फिर लैंडिंग कह लीजिए आप। तो लैंडिंग की निकालने के लिए वॉल्यूम का तो सेम फॉर्मूला है, जैसे आपको जानते हैं यहाँ पे लेंथ विड्थ और आपका हाइट यानी थिकनेस, यहाँ पे हाइट ना है तो हम यहाँ पे थिकनेस ले लेंगे। तो आपको लेंथ तो पता ही है दोस्तों कि आपका लेंथ कितना है और आपका विड्थ पता है और थिकनेस पता है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे इसकी जो लेंथ है ये आपके यहाँ पे दी गई है, ये 5 फीट है दोस्तों। और इसकी जो विड्थ थी आपको पता ही है कि ये लैंडिंग की हमने हाफ निकाला हुआ है, बाकी हाफ और आप निकाल के हमें कैलकुलेशन करके बताएंगे कि कितना आपका दोस्तों वहाँ पे वैल्यू आया है, कमेंट जरूर करेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपका लेंथ यहाँ पे जो है आपका देख रहे हैं यहाँ पे आपका 5 फीट है। और दोस्तों इसका विड्थ है, जो विड्थ यानी आपका जो स्टेयर ये आपका जो चौड़ाई है वो आपका 4.5 फीट है। और दोस्तों यहाँ पे थिकनेस यानी इसकी जो थिकनेस है जो आप स्लैब की कास्टिंग कराएंगे तो वो दोस्तों यहाँ पे 6 इंच दी गई है। तो 6 इंच को हम यहाँ पे 0.5 फीट लिख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सेम वही लिखा है 0.5 फीट। और दोस्तों जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आपकी वैल्यू निकल के आ जाएगी तो दोस्तों यहाँ पे 11.25 फीट। तो हमारा यहाँ पे निकल के आ गया वॉल्यूम ऑफ लैंडिंग आपका दोस्तों आ गया है 11.25 फीट। और दोस्तों इस तरीके से हम निकालते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ स्टेप्स। तो वॉल्यूम ऑफ स्टेप्स निकालते हैं कि हमारे जो ये स्टेप्स हैं जिस पे हम चढ़ते हैं इसको स्टेप्स बोलते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ स्टेप्स निकालने के लिए पहले हमें नंबर ऑफ स्टेप्स निकालना पड़ेगा। तो नंबर ऑफ स्टेप्स निकालने के लिए यहाँ पे आपका छोटा सा फॉर्मूला है total height upon height of riser. जैसा कि आपका टोटल हाइट यहाँ पे कितना दिया हुआ है आपका 10 फीट। और दोस्तों यहाँ पे आपका हाई राइजर की जो हाइट है यहाँ पे आप देख रहे हैं, राइजर यानी जो इस पर हम चढ़ते हैं उसको, वो राइजर आपका जो हाइट दिया हुआ है यहाँ पे सिक्स इंच यानी कि हाफ फीट दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमने सेम किया है, टोटल हाइट आपका टेन फीट हो गया, ये दिया हुआ है, और आपका राइजर का जो हाइट है यहाँ पे सिक्स इंच है, तो उसको हमने पॉइंट फाइव फीट लिख दिया है क्योंकि इसको हमने फीट में कन्वर्ट किया है। तो दोस्तों ये हो गया यहाँ पे पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से आप जब इसको यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी स्टेप्स। ये हमारे ट्वेंटी स्टेप्स आ गए हैं। अब हमें निकालना होगा यहाँ पे आपका वॉल्यूम ऑफ वन स्टेप। अगर हम एक स्टेप की वॉल्यूम को निकाल लें तो इस तरीके से हमारे जितने भी स्टेप्स है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे टोटल स्टेप्स के वहाँ पे वॉल्यूम निकल के आ जाएंगे। तो इस तरीके से हमने क्या किया है आपका, जैसा कि ये वॉल्यूम निकालेंगे वन स्टेप का, तो वन स्टेप का आप जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं ये आपका एक ट्रायंगुलर फॉर्म में बन रहा है। देख रहे जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सभी आपका देखेंगे ये एक ट्रायंगल बन रहा है। तो ट्रायंगल का जैसा कि आपको फार्मूला पता है कि ट्रायंगल का फार्मूला क्या होता है, आप पहले से पढ़े हुए हैं, आपको जानते हैं अच्छे से। तो दोस्तों जैसा कि ट्रायंगल का फार्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट, तो यहाँ पे हाफ ये हो गया आपका बेस इंटू हाइट, यानी इसके फिर उससे हम विड्थ जितनी आपकी चौड़ाई होगी वहाँ पे स्टेयर की उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आइए देखते हैं, जैसे हाफ ये आपका यहाँ पे हाफ हो गया वन बाई टू, और वन आपका विड्थ, विड्थ यानी आपका जो ये चौड़ाई है जिस पे आपका पैर रखते हैं आपका, उसका विड्थ, और आपका राइजर, राइजर जो है आपका यहाँ पे सिक्स इंच है, विड्थ आपका यानी थ्रेड हो जाएगा ये, और आपका यहाँ पे राइजर, राइजर की जो हाइट है आपके सिक्स इंच है, इसको फीट में कन्वर्ट करेंगे तो आपको हो जाएगा पॉइंट फाइव फीट। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसको जब कैलकुलेट करेंगे इसके विड्थ से मल्टीप्लाई करके तो आपका निकल के आ जाएगा वैल्यू आपका one point one two five feet, यानी आपका एक वॉल्यूम जो एक स्टेयर की जो वॉल्यूम है आपकी निकल के आ जाएगी एक स्टेप्स का, तो वो निकल के आएगा 1.125 आपका फीट में ये निकल के आ जाएगा वन स्टेप्स का। इस तरीके से आप 20 स्टेप्स आपके टोटल आए हुए हैं, जैसा कि आपने कैलकुलेट करके निकाला अभी, तो 20 स्टेप्स आपके टोटल आए हैं। 20 स्टेप्स को हम मल्टीप्लाई कर दिए हैं आपका वॉल्यूम ऑफ वन स्टेप से, तो आपका टोटल वॉल्यूम निकल के आ जाएगा 22.5 फीट। ये आपका टोटल वॉल्यूम निकल के आ गया है 20 स्टेप्स के आपके जो आएंगे वॉल्यूम आपका 22.5, ये टोटल स्टेप्स के आपके 20 स्टेप्स के वॉल्यूम निकल के आ गए हैं। तो आइए हम कंक्रीट की निकालते हैं कि हमें टोटल रिक्वायर्ड कंक्रीट कितना ज़रूरत पड़ेगा। उस तरीके से वॉल्यूम ऑफ स्टेयर निकालेंगे हम, इसको हम अब स्टेयर कह लेते हैं। अभी तक तो हमने पार्ट बाय पार्ट निकाला हुआ था, लैंडिंग का अलग निकाला था, वेस्ट स्लैब अलग निकाला था और स्टेप्स को अलग निकाला था। अब उनके कंक्रीट तो टोटल जो निकल के आए हैं उनको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं वॉल्यूम ऑफ स्टेयर, तो वॉल्यूम ऑफ स्टेयर के लिए हम क्या करेंगे, volume of waste slab plus volume आपका लैंडिंग और प्लस वॉल्यूम ऑफ स्टेप्स। तो इसको जब आप करेंगे तो आपका वॉल्यूम ऑफ वेस्ट स्लैब आपका आया है 50.31 फीट और वॉल्यूम ऑफ लैंडिंग आपकी आई थी 11.25 और वॉल्यूम ऑफ स्टेप्स आपका 20 स्टेप्स आए थे, 20 स्टेप्स के वॉल्यूम आपके आए थे 22.5 आए थे। तो इस तरीके से जब आप टोटल करेंगे तो आपका आ जाएगा 84.06 फीट। तो ये टोटल निकल के आया दोस्तों यहाँ पे कंक्रीट की वॉल्यूम की हमें 84.06 फीट निकल के आएगा हमारा टोटल वॉल्यूम ऑफ आपका दोस्तों वहाँ पे कंक्रीट का, कि Staircase में हमें कंक्रीट की वॉल्यूम है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये this is in weight volume, ये आप जो निकाले हैं अभी तक में ये आपका वेट वॉल्यूम है। अब इसके मटेरियल्स जब भी आप मार्केट से मंगवाएंगे तो उसको मटेरियल्स मंगवाने से पहले हमें क्या करना होता है, उसको ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो ड्राई वॉल्यूम के बारे में हमने पहले भी बताया था, हमने एक लाइव सेशन भी लेके आया था, उसके बारे में अगर आपको नहीं पता है तो आप जाके वहाँ से देख सकते हैं वीडियो को हमारे प्लेलिस्ट से भी। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, so convert this value into dry volume. तो ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं हमें, for converting this value into dry volume multiply with dry coefficient factor. तो ड्राई कोफिशिएंट फैक्टर के बारे में आपको बताया गया है कि वहाँ पे 1.54 क्यों लेते हैं या फिर 1.54 कहाँ से आया है। दोस्तों जब भी आप निकालेंगे वेट वॉल्यूम, वेट वॉल्यूम को आपको ड्राई कोफिशिएंट फैक्टर यानी 1.4 को कंक्रीट के केस में आपको करना होता है, तो उसको आप दोस्तों यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करने के लिए हमने यहाँ पे आपका टोटल वॉल्यूम जो निकल के आया था वेट वॉल्यूम को हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है, तो हमारा निकल के आ जाएगा दोस्तों 129 यानी एक सौ उनतीस दशमलव पैंतालीस फीट, 129.45 फीट आपका this is in dry volume. दोस्तों ये आपका फाइनल वॉल्यूम निकल के आया कि इतने कंक्रीट की आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके आधार पे दोस्तों आपको यहाँ पे सीमेंट, सैंड और Aggregate को निकालना होगा। दोस्तों अगर आपको निकालना है कैसे सीमेंट, सैंड, Aggregate आएगा, तो दोस्तों हमारे प्लेलिस्ट में इससे पहले हमने वीडियो बनाई थी, आप जाके वहां पे देख सकते हैं और वहां से आप निकाल के ज़रूर से हमें बताएं कि कितने आपके सीमेंट, सैंड और Aggregate की वैल्यूज आई है। दोस्तों इसी के साथ हम विदा लेते हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। जय हिंद, जय भारत।